नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों वीडियो को देखने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाएगा। तो इसमें हम देखने वाले हैं तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को और तीस में से सबसे ज़्यादा प्रश्न यानी कि पंद्रह प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे उत्तराखंड के। बाकी हिंदी भी रहेगी, जीके भी रहेगी, सब कुछ रहेगा। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और आज जो आपका प्रश्न है ये है दोस्तों अमन सभा के बारे में आपको बताना है, इसकी स्थापना कब हुई थी, इसका उद्देश्य क्या था, अमन सभा स्थापना कब और इसका उद्देश्य क्या था, ये आपको बताना है। महत्वपूर्ण प्रश्न है और किसी न किसी एग्जाम में जरूर देखने को मिल सकता है। कल का जो प्रश्न था, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद का गठन कब हुआ था करके, तो संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद का गठन जून दो हज़ार छह में और अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन अठारह सौ इकहत्तर में किया गया था। और संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद दो हज़ार छह, जून दो हज़ार छह, तो ये बिल्कुल याद रखना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है और किसी न किसी एग्जाम में जरूर देखने को मिल सकता है। एस सी आर टी तो नरेंद्र नगर में था, दून कब गया, लेकिन नरेंद्र नगर में तो था सत्रह जनवरी दो हज़ार छः को यहीं स्थापना हुई थी, लेकिन वर्तमान में देहरादून में ही है। और बाकी दो हज़ार छः, दो हज़ार छः इसका सही उत्तर है। तो शुरुआत होगी दोस्तों हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्नों से और हिंदी का पहला प्रश्न यहाँ पर, रहीमन पुत्री श्याम मनहु जलज मधुकर लसे, प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है, यमक, उत्प्रेक्षा, रूपक या फिर उपमा। अब दोस्तों जहां पर मनहु दिख जाए या दिख जाए मनहु, जनो, मानो या फिर जनहु, कुछ भी इस तरह का दिख जाए तो वहां पर दोस्तों वाचक शब्द ये हो जाएंगे, उत्प्रेक्षा अलंकार वहां पर होगा। तो ये ट्रिक है दोस्तों, आप कहीं पर भी आपको दिखे तो आपको सीधे उत्प्रेक्षा अलंकार करना है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, सुमित्रा नंदन पंत की सुप्रसिद्ध कविता परिवर्तन, तो परिवर्तन है, कई अभ्यर्थियों के लिए नहीं है परिवर्तन, उनके किस काव्य संकलन में सर्वप्रथम प्रकाशित हुई, गुंजन, ग्राम्या, पल्लव या फिर युगांत। दोस्तों ये सारी रचनाएं उनकी हैं, गुंजन भी है, ग्राम्या भी है, पल्लव भी, युगांत भी, और इसका सूत्र हो जाएगा पल्लव में हुई थी। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, परिवर्तन। अगला प्रश्न है, प्रत्येक शब्द में कौन सी संधि है, तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार एग्जाम में बनता है, प्रत्येक में कौन सी संधि है। इसका संधि विच्छेद करेंगे तो ये बनेगा, अच्छा गलत लिख दिया मैंने, हो जाएगा प्रतिधन एक, प्रतिधन एक हो जाएगा ये। और इसमें संधि कौन सी होगी, तो हो जाएगी हमारे ऑप्शन नंबर ए, यण स्वर संधि। तो स्वर संधि का ही भेद है यण स्वर संधि भी, तो यण संधि होगी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर।
अगला प्रश्न है, अंधा क्या चाहे दो आंखें, लोकोक्ति का अर्थ यहाँ पर बताना है। बिना पैसे के वस्तु को प्राप्त करना, किसी वस्तु को प्राप्त करना, मेहनत करके किसी वस्तु को प्राप्त करना, या फिर आदमी वही चाहता है जिसकी उससे अधिक आवश्यकता होती है। तो पढ़ने से ही दोस्तों बिल्कुल ये ऑप्शन सही लगा दी हमें कि आदमी वही चाहता है जिसकी उसे अधिक आवश्यकता होती है। तो अंधा क्या चाहे दो आंखें, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है और पत्र से प्रश्न है, अपने मित्रों बंधुजनों को लिखने वाले पत्रों को किस प्रकार के पत्र माना जाता है? क्या कार्यालय पत्र, क्या मित्रों या बंधुओं को तो कार्यालय बिल्कुल नहीं, व्यवसाय संबंधी भी नहीं हो सकता। अब औपचारिक या अनौपचारिक, तो ये हो जाएगा दोस्तों अनौप औपचारिक भी नहीं होगा, ये हो जाएगा अनौपचारिक। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा जो मित्रों को बंधुजनों को लिखने वाले ये अनौपचारिक पत्र। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह कहा गया है भारत संघ की राजभाषा हिंदी होगी और लिपि देवनागरी होगी? तो देवनागरी होगी, तो ये हो जाएगा दोस्तों। बाकी तो चार सौ तैंतालीस, तीन सौ सत्तावन बहुत दूर हो गया, ये भी नहीं होगा। ये हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस में कहा गया है संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि जो होगी देवनागरी होगी, देवनागरी। अगला प्रश्न है, अद्री शब्द का अर्थ है। तो अद्री दोस्तों ये अगर आपको पर्यायवाची आपने पढ़े हैं तो निश्चित रूप से गीला नहीं होगा, दुख नहीं हो जाएगा, पर्वत। तो अद्री का जो अर्थ है दोस्तों ये हो जाएगा पर्वत, तो पर्वत का पर्यायवाची है। और इसके अलावा जैसे नग भी आ सकता है एग्जाम में, वो भी इसी का है, नग। अचल भी है, अचल, महीधर भी है, बाकी ये पर्वत हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले में चांदी पाई जाती है, जी बिल्कुल ऑप्शन ए सही है। टिहरी जिले में यूरेनियम की उपलब्धता के संकेत मिले हैं, एकमात्र जिला, ये भी सही है। रुद्रप्रयाग के ऊखीमठ कांधेरा एस्बेस्टस के लिए प्रसिद्ध है, तो ये भी सही है। तो फिर अपने आप ही डी गलत हो जाएगा। पिथौरागढ़ में स्टेराइट के प्रचुर भंडार मिलते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही उत्तर। तो पूछा है सत्य नहीं है, तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला है, उत्तराखंड राज्य लोक सेवा आयोग UKPSC में सदस्यों की संख्या कितनी है? एक अध्यक्ष तो है, बाकी एक अध्यक्ष दो चार तीन एक। तो दोस्तों उत्तराखंड में अभी बात करें एक अध्यक्ष है, इनमें से कोई ऑप्शन नहीं होगा। एक अध्यक्ष तो है, एक अध्यक्ष है और सदस्य कितने हैं तो छह सदस्य हैं। तो ये आप याद रखिएगा, एक अध्यक्ष और छह सदस्य। एग्जाम में पूछा जा सकता है लोक सेवा आयोग कब बना था, तो 2001 में बना था।
और एक अध्यक्ष है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। ये अध्यक्ष तो सब सही है, लेकिन एक अध्यक्ष तो अध्यक्ष एक ही होगा, और बाकी सदस्य कितने होंगे अभी जो वर्तमान में है वो दोस्तों छः। तो छः सदस्य ये आपको याद रखना है। और बाकी इसके जो पहले अध्यक्ष थे, बहुत बार एग्जाम में आया, एक बार भी नहीं, एन पी नवानी, सीधे सीधे आपको याद होना चाहिए। वर्तमान में आनंद सिंह रावत। और इस जो इस सदस्य में दोस्तों पहली महिला सदस्य वो सुधा रानी पांडे, सुधा रानी पांडे पहले महिला सदस्य, वो भी आ सकता है। और इसका ऐसे तो ज़्यादा तो इनमें से कोई नहीं, एक अध्यक्ष और छः सदस्य, तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, इंडियन मेडिसिन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कहाँ स्थित है? तो ये है अल्मोड़ा में है, मोहान अल्मोड़ा में। तो अल्मोड़ा में है मोहान, तो यहाँ ये। और बाकी जैसे रानीखेत है ऑप्शन में, तो यहाँ जो कोऑपरेटिव ड्रग फैक्ट्री है वो कहाँ है? तो रानीखेत में है। और बाकी जो ऋषिकेश में है Indian drugs and Indian drugs and pharmaceutical limited, Indian drugs and pharmaceutical limited ये कहाँ है? तो यह है ऋषिकेश में। और बाकी इसका क्षेत्र हो जाएगा हमारा Almora, Indian medicine pharmaceutical limited Almora में है, मोहान अल्मोड़ा। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तराखंड का सर्वाधिक नगरीकृत जिला है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसमें आपको हरिद्वार नहीं करना है। हरिद्वार जनसंख्या में नंबर वन पर है, फिर देहरादून है। तो सर्वाधिक नगरीकृत जिला हो जाएगा दोस्तों देहरादून। देहरादून के बाद आएगा, अच्छा ठीक, तो नैनीताल में हो गया, तो, तो पहले नंबर पर देहरादून है, दूसरे नंबर पर नैनीताल है और तीसरे नंबर पर है हरिद्वार। तो सर्वाधिक नगरीकृत जिला ये आपको याद रखना है। पहला देहरादून हो जाएगा, दूसरा नैनीताल, फिर तीसरा हरिद्वार, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और कम में बात करें तो ये आएगा बागेश्वर। कम में अगर जो नगरीकृत है वो हो जाएगा बागेश्वर। और बाकी यहाँ पर पूछा है सर्वाधिक, तो हो जाएगा हमारा देहरादून। अगला प्रश्न है यहाँ पर सुमेलित करना है, एक तरफ तहसील दिए हुए हैं, एक तरफ जनपद दिया हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ भी आ सकता है, जैसे जो विकास खंड है उन्हें सुमेलित कीजिए, और कुछ भी मंदिर, कुछ भी जो परियोजनाएं हैं, कुछ भी सुमेलन में इस तरह से आ सकता है। और पहले मिलाते हैं यहाँ पर सल्ट, दोस्तों सल्ट अल्मोड़ा में है, सल्ट कुमाऊं का बारदोली ये अल्मोड़ा में है, ये तो खैर सभी को पता है। लैंसडाउन, तो लैंसडाउन पौड़ी ये भी आसान है। बाकी ऊखीमठ रुद्रप्रयाग, खटीमा उधम सिंह नगर, तो आसान है, एक नंबर एग्जाम में आएगा तो ये सभी को इसमें मिल जाएगा। तो ये ऑप्शन में किसी को मिल, ये खैर ऑप्शन छोड़ देते हैं क्योंकि ये आपको याद रखना है कौन कहाँ है। तो सल्ट अल्मोड़ा, लैंसडाउन पौड़ी, ऊखीमठ रुद्रप्रयाग, खटीमा उधम सिंह नगर।
अगला है गंगोत्री मंदिर के कपाट कब बंद होते हैं? तो इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं, कब खुलते हैं कब बंद होते हैं। तो गंगोत्री मंदिर के कपाट दोस्तों कार्तिक पूर्णिमा पर, मकर संक्रांति पर, दशहरे पर या फिर दीपावली पर। तो कपाट कब बंद होते हैं? तो दोस्तों गंगोत्री मंदिर, ये गंगा माँ का मंदिर उत्तरकाशी में है और दीपावली पर ये बंद होते हैं। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी दीपावली बंद हो गई, फिर उसके बाद पूजा कहाँ होगी? तो ये पूजा होगी मुखवा गांव के मारकंडे मंदिर में पूजा होती है उसके बाद। और जो यमुनोत्री की पूजा होती है शीतकाल में, ये कहाँ होती है? तो ये होती है खरसाली में। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। तो इसका उत्तर रहेगा हमारा दीपावली। तो दोस्तों इसके बाद अभी अभी उत्तराखंड के हैं, अभी जीके भी है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो अगला प्रश्न है यहाँ पर, और अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर से कर दीजिए। अगला प्रश्न है, विद्यासागर नौटियाल की आत्मकथा है भीम अकेला, मूक बलिदान, उत्तर बाया है, मोहन गाता जाएगा, मोहन गाता जाएगा। तो इसका उत्तर रहेगा मोहन गाता जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। बाकी ये सब इनकी रचना है, भीम अकेला, मूक बलिदान, उत्तर बाया है। और विद्यासागर नौटियाल को पहाड़ का प्रेमचंद्र भी कहा जाता है, पहाड़ का प्रेमचंद। अगला प्रश्न है, आबकारी सिपाही में प्रश्न बना था ये, गढ़वाली भाषा और उसका साहित्य पुस्तक किसने लिखी? तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, गढ़वाली भाषा और उसका साहित्य। तो इसका उत्तर रहेगा हरिदत्त भट्ट शैलेश। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और इनके जन्म दिवस को ही उत्तराखंड साहित्यकार दिवस के रूप में मनाया जाता है उन्नीस सितंबर को। उन्नीस सितंबर को। और उन्नीस सितंबर कब है? तो ये कल को है। तो साहित्यकार दिवस के रूप में मनाया जाता है हरिदत्त भट्ट शैलेश के जन्म दिवस को। तो गढ़वाली भाषा साहित्य ये हो जाएगा हरिदत्त भट्ट शैलेश। उत्तराखंड में कुली बेगार पर था शेखर पाठक। अगला प्रश्न है, टिहरी रियासत की राजधानी टिहरी की स्थापना कब हुई? तो बाकी दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन में सब में अट्ठाईस है, बाकी दिसंबर जनवरी फरवरी इनमें करना है ठीक। बाकी ये भी आसान से हैं, मतलब कि मुश्किल ऑप्शन है, आसान भी नहीं। तो ये हो जाएगा अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पंद्रह को। तो टिहरी रियासत की राजधानी टिहरी में अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पंद्रह को महाराजा सुदर्शन शाह ने, सुदर्शन शाह ने, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और जो टिहरी स्थापना दिवस है इसको मनाया जाता है, टिहरी तो स्थापना दिवस है तो ये मनाया जाता है रेस्टोरेशन डे के रूप में, रेस्टोरेशन डे के रूप में मनाया जाता है टिहरी स्थापना दिवस को। अगला प्रश्न है, पंवार शासन में प्रचलित मापन इकाई पाथा समतुल्य था। तो ये भी आया था कि पाथा किसने चलाया था, तो अजय पाल ने।
अजय पाल। और एक पाथा जो होता था वो एक किलो का नहीं होता था, ये होता था दो के जी का, तो दो किलो का होता था एक पाथा। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस बौद्ध साहित्य में महात्मा बुद्ध के नैतिक एवं सिद्धांत संबंधित प्रवचन है? विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, सुत्त पिटक, जातक कथाएं। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। और बाकी जैसे त्रिपिटक किस धर्म से संबंधित है, ये भी एग्जाम में आता है। तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर जैसे बौद्ध धर्म से है, ये बौद्ध धर्म से है त्रिपिटक, जैसे विनय पिटक, अभिधम्म पिटक और सुत्त पिटक। पर इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों हमारा कौन सा? सुत्त पिटक। तो सुत्त पिटक में है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, तो ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, 1906 में लंदन में अभिनव भारत सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो इसका उत्तर होगा विनायक दामोदर सावरकर ने की थी। बी डी सावरकर 1906 में लंदन में अभिनव भारत सोसाइटी की स्थापना। बाकी श्यामजी कृष्ण वर्मा ऑप्शन में है, तो इन्होंने 1905 में लंदन में, ये भी लंदन में, वो भी लंदन में, तो यहाँ उन्नीस सौ पाँच में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडिया हाउस की स्थापना की थी, इंडिया हाउस की स्थापना की थी। और बाकी इसका उत्तर होगा विनायक दामोदर सावरकर 1906 में लंदन में अभिनव भारत सोसाइटी। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक और महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने है, निश्चित रूप से एग्जाम में पूछा जा सकता है। निम्नलिखित में से किसने लिखा था भारत की मुक्ति महात्मा गांधी के नेतृत्व में नहीं होगी? जिन्ना, चर्चिल, बोस या फिर इटली, सॉरी इटली नहीं एटली, क्लीमेंट रिचर्ड एटली। दोस्तों ये सुभाष चंद्र बोस ने जो इनकी जो आत्मकथा है, जो इनकी जो बुक है, इनकी बुक है वो, और द इंडियन स्ट्रगल, तो उसमें इन्होंने लिखा था कि भारत की मुक्ति जो है गांधी के नेतृत्व में नहीं होगी। तो इसका उत्तर होगा हमारा सुभाष चंद्र बोस। अगला प्रश्न है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो जौनसारी बिल्कुल उत्तराखंड है, सही है। भील ये हो जाएगा राजस्थान, बाकी खासी गारो ये सब मेघालय, तो ये तो तीनों सही हैं। ये हो जाएगा संथाल सुमेलित नहीं है तो ये छत्तीसगढ़ नहीं होगा। बाकी संताल कहाँ, तो जैसे बंगाल है, बिहार है, उड़ीसा है, तो यहाँ संताल, तो ये जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, पिछले बार UKPSC ने पूछा था इस प्रश्न को, दक्षिण भारत में सिंचाई व्यवस्था का अग्रदूत किसे माना जाता है? तो इसका क्षेत्र रहेगा दोस्तों सर आर्थर कॉटन को माना जाता है दक्षिण भारत में सिंचाई व्यवस्था का अग्रदूत। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, और ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में वयस्क मताधिकार को मान्यता दी गई है? 324, 325, 326, 327। तो अनुच्छेद हैं सारे बिल्कुल क्रम वाइज हैं, तो 324 दोस्तों नहीं है। संविधान के किस अनुच्छेद में वयस्क मताधिकार को मान्यता दी गई है? तो यह है दोस्तों अनुच्छेद 326। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? चार्टर एक्ट 1833, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 या फिर इंडियन काउंसिल एक्ट 1861। तो इसका उत्तर रहेगा दोस्तों चार्टर एक्ट 1833। तो ये 1833 के चार्टर एक्ट में था कि भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना इसमें संभव बनाया गया। अगला है, नियोजित विकास मॉडल को भारतवर्ष में कब लागू किया गया? नियोजित विकास मॉडल दोस्तों ये कब किया गया? जब तो पहली पंचवर्षीय के समय किया गया था, तो 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से इसका सूत्र हो जाएगा। नियोजित विकास मॉडल को भारत में 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से लागू किया गया और 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से ही भारत की जो प्रथम पंचवर्षीय योजना है वो भी इस दिन से ही शुरू हुई थी। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बाकी 5 साल के लिए चलती है तो 1956 तक। अगला है, वर्ष 2015 में भारत सरकार द्वारा प्रसून जोशी को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो प्रसून जोशी दोस्तों इनका संबंध अल्मोड़ा जनपद से है और 2015 में इनको दिया गया था पद्मश्री। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला है, उत्तराखंड में दिव्य योग ग्राम की स्थापना वर्ष 1935 में कहाँ की गई थी? केदारनाथ, बद्रीनाथ, ऋषिकेश या फिर हरिद्वार? तो ये प्रश्न ऐसा है, नहीं ऑप्शन ऐसा है कि इसमें लग सकता है कि कहीं भी किया जा सकता है, जैसे हरिद्वार में भी हो सकता है, ऋषिकेश में भी, केदारनाथ में भी, बद्रीनाथ में भी। दिव्य योग आश्रम तो इसका उत्तर हो जाएगा हरिद्वार में। तो हरिद्वार हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 1935 में की गई थी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड सरकार ने किस वित्तीय वर्ष को महिला सशक्तिकरण वर्ष घोषित किया? तो परीक्षा वाणी में आसानी से मिल जाएगा, बाकी ऑप्शन बिल्कुल क्रम वाइज हैं और इसका सही उत्तर हो जाएगा वर्ष दो हज़ार छः सात को महिला सशक्तिकरण वर्ष घोषित किया गया था। महत्वपूर्ण प्रश्न है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है यहाँ पर, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड की कितनी प्रतिशत जनसंख्या पर्वतीय भागों में निवास करती है? थोड़ा ही दोस्तों टफ प्रश्न है और इसका उत्तर होगा चौंसठ दशमलव नौ जीरो। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इतनी प्रतिशत जनसंख्या है जो पर्वतीय भागों में निवास करती है, बाकी जो बची वो अपने आप ही हो जाएगा मैदानी। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, नवंबर 2020 में उत्तराखंड का नया पुलिस महानिदेशक किसे बनाया गया? या फिर वर्तमान में पुलिस महानिदेशक कौन है उत्तराखंड के और कौन से नंबर के हैं? तो दोस्तों ग्यारहवें नंबर के हैं और इसका उत्तर हो जाएगा अशोक कुमार। तो इसका उत्तर हो जाएगा Ashok Kumar, option number D, और इनके समय आपको देखने को भर्ती मिलेगी। तो ये थी आज की जानकारी जो हमने देखे इसमें तीस महत्वपूर्ण प्रश्न। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और जाते जाते एक शेयर जरूर कीजिएगा। तो thank you friend, thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी।